जैसे ये कुरमुरा बनाने वाली मसीन है आनि हम सिस्केर से नमकीन बनाते हैं चावल्खे किसी प्रकार के नमकीन तो ये साल भर पड़े रहने के कारण ये जाम हो जयता है। तो इस पूरे डिब्बे को आप गरम पानी में ऐसे डूबाते हैं, जैसे कि अच्छी तरह से डिब्बा डूब जाए, आप देखो कि इसमें से बुलबुला निकल रहा है डिब्बे में से, यानि जो इसका जाम है वो खुल जाता है, ये देखे ध्यान से, ये तो फिर हम इस पड़े से पकड़ लेंगे, ऐसे यहाँ, अब फिर हम इसको खो लेंगे, ये देखिए, ये आराम से ये खुल गया, ये जो आप देखो कि ध्यान से, इसमें जंग लग जाते हैं, रखने से, ये श्टील है फिर भी, तो इसी-सी ये जाम हो जाता है, जब इसमें पानी जा तो इसकी चूड़ियां नरम पढ़ जाती है, खुल जाता है, तो आसानी से आप इस तरह के जो भी मसीनिया आप रखें, ऐसे सेमय उगर बनाने की मसीनिया पहले जाती थी, तो ऐसे ही खुल जाता था, तो आप इसको ऐसे खोल सकते हैं, उसी प्रकार से ये थर्मस है, चाय रखने का, तो ये भी काफी ऐसे कस के हम बंद किये, तो ये खूलता नहीं, जब हम सुबह इसको धोने के लिए लाते हैं, विसे इसका ठंडियों में, तो ये जाम हो जाता है, हम लोग बहुत परसान हो जाते हैं, तो इसको क्या करें, कि थोज़ ऐसे कि ये गरम पानी है, तो इसको अईसे ले ले ले, अगरम का, बहुत गरम है, तो हम इसको ये प्लास्टिक रहता है, हम इसको यहां ऐसे डाल देते हैं, ऐसे, तो ये चूडियों के अंदर गुश जाता है, और फिर हम इसको आसानी से ये देखिए, ये, ये, जब खोलते हैं तहां से गैस निकल सकते हैं, ये, आसानी से, अधिकतार ये, बंड ही हो जाता है, चिपक जाता है तनय खोलता है, ये हो गया, उसी प्रकार से ये, ये सीजे का है, ये, कांच का जार है, और ये, हक इसको अदर भुझ अधिल, वह प्लास्टिक होता है, तो अधिकतार ठण्ध में, ये भी झाम सकते हैं तोड़ने फेकने से अच्छा है तो आप यहां चूड़ियों में ऐसे ऐसे अब दाल देँ अंदर नहीं जाएगा पानी है पानी यहीं तक रह जा और यह देखिए यह बहुत कड़ा खूल रहा है फिर भी खूल रहा है यह खूल गया इसमें पानी नहीं गया है आप देखे धियान से यह किनारे किनारे पानी थोड़ा बहुत लगता है तो आप इसको आराम से पोच दें और बंद कर दें इस डिब्बे को मैं दिखाना जाहती हूं यह पुराना मतलब अचार क कर दिब्बे लिच्ग प्लास्टिक का है पर यह भी जाम हो जाता है बहुत खोले दिए तुम इसमें एसे पड़ पड़ा हटी आवा जाती है पर खूलता नहीं है तो मिर्चको घाक है इसमें बडरी रखी है बडरी बनाई हूमें तो हम इसको ऐसे कर दें खूपल इसेदे तेट अई को घेन्ट आयद्धे Gjustuk में ढ़ना एंदर पानी नहीं तक हम इसको ऐसे डाल दें पाणी को ते प्लास्टिक है इसमें बूल अभी निकल रहा है तो यह नरम पढ़ जाता था यह ऑठाध़य फिर हम इसको खोल 강ईिये बहुत आराम से-ई सब डिब्ले चा जी प्रकार से इसको दिखाऊंगी यह स्टील का रिब्बा है यह काफी कड़ा खुलता है कोई-कोई दिब्बबा होते हैं जो की कडा खुलते हैं सब नहीं तो जो ढ़ने करें फूलन घञती है इसके तो आप आपको बताना चाहूंगे कि आप इसको सीधे गयस पर रख दें जैसे कि यह डिबबा है यहां जाम होता है तो आप गयस को जला लें और फिर ऐसे डिबबे को रख के ऐसे ऐसे गयस पर आप घुमा दें तो यह गरम हो जाएगा लेकिन थोड़ा सा हाथ जलने का खत्रा रहता अगर बहुत ज्यादा जाम है तो थोड़ा बड़ा बरतर में पानी गरम आए उसमें डिबबे को इस भाग को डूबा दें जैसे कि बहुत ज्यादा जाम होगे नहीं खुल रहा है तो इस भाग को डूबा दें फिर उसको निकालें गरम है तो कपड़े से पकड़ने और य असे प्रकार से खोलें उसी प्रकार से देखिए यह भी डिभा साथ हूं ये यहां से जाम होता है यह कि मालनो हमेXT महिन नहीं खोलें ऑप बिसमें ठंधी में फ्लास्टिक वोकांता है कोई भी जांग हो यहांज तो हम ऐसे डाले ऐसे कुछ देर जब हम डालते हैं इसको पूरी तरह से नरम हो जाता है ये ऐसे डाले अवे देखिए ये आसानी से खुल गया जैसे मैं आपको दिखा रहे हूं अगर आपके हां ऐसा कोई भी डिब्बा है किसी भी धातू का काच हो इस्टील हो पीतल हो या इस टाइप जैसे हम ये मसीने हैं जो कुर्मुरा गर बनाते हैं इस टाइप कोई भी डिब्बा हो कुछ भी जैसे कि मैं आपको दिखाना चाहूंगी ये काच है ये काच का जार है ये लेकिन ढखकन प्लास्टिक का है तो ये भी जाम हो जाता यह भी बहुत जाम जाता था हम इसको जब खोलते हैं कभी-कभी तो हाथ से छोट के गिर के फूड भी जाता है तो आप कभी भी इसके साथ ऐसा ना करें आप इसको ऐसे लेटा दें कहाए कि आहां पानी डालना है अंदर की चीजे आपकी नहीं भीगेंगी अब मालो कभी एक पानी गया भी तो आप उसको सुखा ले इसको ऐसे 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 इसको डाले ऐसे गरम पानी ऐसे डाले कुछ देर अब उसके बाद फिर इसको ऐसे खड़ा कलने थोड़ा कड़ा खूल रहा है तो हम इसको ऊपर थोड़ा पानी और ऐसे डाल देते हैं ऐसे कुछ दिर तो यह चूडिया नरम हो जाती है यानि कि प्लास्टिक बागी तो यह काच है ही ऐसे इसके उपर का पानी हम निकाल देते हैं पानी अंदर चला जाएगा यह देखिए यह खुल गया और अंदर देखिए एक भी पानी अंदर नहीं गया है तो इस टाइप के डिब्बे जैसे आप धक्कन में पानी लगा तो इसको थोड़ा कपड़े से पोंच के फीड से लगा दें तो मैं आपको आसाम तरीका बता रही हूँ अगर किसी भी कर दिब्बा अगर जाम हो जाता है तो आप इस तरह से इसको खोलें एक कई बड़ा डिब्बा है जो कि यह डालडे का डिब्बा है इसमें हम अंदर सककर रखे हैं पर इसकी चूडियां क्यूंकि यह प्लास्टिक का है अभी ठाण चल रही है यह गर्मी में भी कभार यह तो यह काफी बड़ा है डिब्बा, इसमें सककर है, तो ऐसे हम इसको लटा देँगे डिब्बे को और यह गरम पानी है, इस पानी को हम इस प्रकार से इस डिब्बे के धकन पर डालेंगे, ऐसे, कभी कभार तो बहुत लोगों को बुलाना पडता है, घर में भाई लोग खोल तो अईसे माताय बहनों को परसान नहीं होना पड़ेगा, आप गरम पानी करिए, डिबबे पर डालिएए, और मुषकिल से आधा मिनट भी नहीं लगेगा, आपका डिबबे और रम से खुल जाएगा, यह, बड़ा से बड़ा डिबबा, छोटा से छोटा डिबबे कोई भी यह देखिये, यह डाल दिये है, यह कापी गरम हो गया है, फिर हम इसको ऐसे खड़ा कर लेंगे, थोड़ ऐसे पानी लग गया है, तो इसको पोच लें, ऐसे यह देखिये खुल गया, तो दोनों हाथ से भी, एक जन से हम बोलते हैं, नीचे पकड़ो, फिर हम खोलते हैं, फि यह जो आपको दिख रहा है यह क्योंकि सख्कर का डिबबा है तो यह तेल लगा हुआ जया इसलिए छिटी नहीं जाती है यह पानी नहीं यह तेल तो आप इसको बंद कर लें तो इस प्रकार से जितने भी आपके यहां डिबबे है कोई भी जाम चीज है जो खूल नहीं रही तो आप इसी प्रकार से पानी गरम करके धकनों पर डालके आप खोल सकती हैं साधानी पुरोग आसानी से ऐसे ही टिप्स हम आगे भी आपको बताएंगे तो आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए आसान जिंदगी तब तक के लिए नमस्कार सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को आसान जिंदगी और इस बेल आइकन को प्रेस करें इसी तरह के और वीडियोस प्राप्त करने के लिए झाल